नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से। rrb po clerk का नोटिफिकेशन बहुत जल्दी आने वाला है और हम सभी जानते हैं कि कुछ टाइम बाद फिर इसका प्रीलिम्स का एग्जाम भी हो जाएगा। rrb po clerk तैयारी करने का एक फायदा हमें ये होता है कि इसमें इंग्लिश नहीं होती है। मान लीजिए अगर मेरी इंग्लिश बहुत टफ है, मुझसे नहीं आ रही है, मेरा इंग्लिश में हाथ थोड़ा सा जो है वो कमजोर है, तो मैं rrb po clerk को फोकस कर सकता हूं क्योंकि इसमें प्रीलिम्स में इंग्लिश नहीं होता है और मेंस में भी हमें ऑप्शन दिया जाता है कि आप या तो इंग्लिश चूज करिए या तो आप हिंदी का व्याकरण यहाँ पे चूज करिए। तो एक अच्छा ऑप्शन है उन बच्चों के लिए जिनको इंग्लिश में थोड़ी सी प्रॉब्लम यहाँ पे होती है। तो आज मैं आपको साठ दिनों की कंप्लीट स्ट्रेटेजी बताने वाला हूं कि कौन कौन से आपको मंत्रास ध्यान रखने हैं अपनी प्रिपरेशन में अगर आप rrb po clerk 2023 को टारगेट, सॉरी 2024 को टारगेट करना चाह रहे हैं तो ठीक है। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और मैक्सिमम इस वीडियो को आप शेयर भी जरूर करिएगा, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको थोड़ा वैकेंसीज का डिटेल कर देता हूं। जैसे यहां पे अगर मैं वैकेंसीज देखूं, देखिए 2022 में जो हमारी वैकेंसीज थी वो चार हजार चार सौ तिरासी वैकेंसीज थी। 2021 में पांच हजार आठ सौ पंचानवे वैकेंसीज थी, अगर आपको नहीं दिख रहा है तो। 2020 में पांच हजार नौ सौ पचास वैकेंसीज थी और 2019 में तीन हजार छह सौ चौहत्तर वैकेंसीज थी। तो वैकेंसीज के नंबर हमें हर साल काफी अच्छे देखने को मिलते हैं और इस बार भी हम उम्मीद करेंगे कि हमें नंबर जो है वो एज एक्सपेक्टेड जैसे यहां नंबर दिख रहे हैं वैसे ही हमें जो है वो प्रॉपर देखने को मिले, ठीक है। जब हम rrb po clerk की बात करते हैं तो देखिए बेसिकली दो तरह के आपके लेवल होते हैं, एक आपका प्रीलिम्स होता है, एक आपका मेंस होता है। तीसरा राउंड दोनों में अलग-अलग होता है। अगर आप rrb po की तैयारी कर रहे हैं तो आपको तीसरा राउंड यहां पे इंटरव्यू मिलेगा और अगर आप क्लर्क में जा रहे हैं तो आपको एलपीटी यानी लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी टेस्ट आपको मिलता है। लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी टेस्ट क्या होता है? मान लीजिए अगर आपने महाराष्ट्र से फॉर्म भरा है और आपका प्रीलिम्स मेंस क्लियर होता है तो एलपीटी में यानी लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी टेस्ट में एग्जामिनर ये देखता है कि क्या आपको मराठी बोलते आ रही है, लिखते आ रही है और समझते आ रही है। ये जो है वो बेसिकली एलपीटी में होता है। तो मेक श्योर करिएगा कि अगर आप rrb clerk की तैयारी कर रहे हैं तो उसी स्टेट से फॉर्म भरिएगा जहां की लैंग्वेज आपको आती हो। फॉर एग्जांपल आप एमपी से हैं और आप आंध्र प्रदेश ये सोच के मत भर दीजिएगा कि वहां पे वैकेंसीज ज्यादा है तो मैं वहां भर देता हूं, क्योंकि आखिरी में आप एलपीटी में बाहर हो जाएंगे अगर आपको वहां की लैंग्वेज नहीं आती है तो ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो प्रीलिम्स और मेंस आपके दो तरह के सब्जेक्ट होते हैं, जिसमें अगर मैं, अ, प्रीलिम्स की बात करूं तो इसमें REASONING और मैथ, REASONING और मैथ आपको मिलता है जिसके 40-40 क्वेश्चंस होते हैं, टोटल 80 आपके मार्क्स होते हैं और आपको 45 मिनट का समय दिया जाता है। किसमें आ, जो है वो चाहे rrb po हो या फिर क्लर्क हो, इसका पैटर्न बिल्कुल सेम होता है। मेंस में अगर मैं आऊंगा तो आप देख सकते हैं REASONING 40 क्वेश्चन 50 मार्क्स, मैथ्स आपका 40 क्वेश्चन 50 मार्क्स, कंप्यूटर 40 क्वेश्चन 20 मार्क्स, देन आपका जनरल अवेयरनेस 40 क्वेश्चन 40 मार्क्स और हिंदी या इंग्लिश में से कोई एक सब्जेक्ट आपको चूज करना होता है, 40 क्वेश्चन 40 मार्क्स, टोटल 2 घंटे का आपको प्रॉपर यहां पे समय दिया जाता है, ठीक है। ओके चलो, नेक्स्ट पे आते हैं। अब अगर मैं बात करूं सब्जेक्ट की कि आपको बेसिकली जो है वो क्वांट में कौन-कौन से सब्जेक्ट्स की मतलब टॉपिक्स की आपको तैयारी करनी है जिससे आपका एग्जाम जो है वो निकल जाए, तो ध्यान रखिएगा टेंथ लेवल की मैथ जो आपने पढ़ी है स्कूल लेवल में, वही पैटर्न यहां भी आपको देखने को मिलेगा। लेवल ऑफ डिफिकल्टीज आपकी अलग-अलग होती हैं। जैसे यहां पे अगर मैं देखूं simplification, approximation, number series, quadratic equation, ये वो चैप्टर्स हैं जो आपके स्पीड को इंप्रूव करते हैं। ध्यान रखिएगा ये चैप्टर्स आपको इसलिए भी पढ़ने हैं क्योंकि प्रीलिम्स में तो काम आएगा ही, मेंस में आपकी कैलकुलेशन स्पीड के लिए आपको इन चैप्टर्स का बेसिक अप्रोच करना है। और प्रीलिम्स में तो खैर ये पूछे जाते हैं, 40 नंबर के पेपर में अच्छा खासा इनका वेटेज होता है, आप यकीन मानिए 15 से 20 नंबर जो है वो ये पैटर्न आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। देन आपके अर्थमेटिक के वो टॉपिक जो आपने टेंथ में पढ़े हैं, for example percentage, profit loss, mixture alligation, permutation combination, probability, work and time, SICI, mensuration, time time and distance, ratio proportion, DI, quantity comparison, ये सारे चैप्टर्स आपने टेंथ लेवल में पढ़ा हुआ है। यहां पे एक सेक्शन दिया है डेटा इंटरप्रिटेशन का, जहां पे अलग-अलग तरह की जो है वो डीआई पूछी जाती है। टेबुलर हो गया, बार ग्राफ हो गया, कैस्टलेट डीआई हो गई, लाइन ग्राफ हो गया, ये सारे पैटर्न्स को आपको प्रीलिम्स में जो है वो पढ़ना पड़ेगा। नेक्स्ट में अगर हम बात करें REASONING की बात करें, REASONING बेसिकली दो सेक्शन में डिवाइड होती है, एक सेटिंग और पजल। क्योंकि आप जानते हैं लास्ट के 2-3 सालों में सेटिंग और पजल का वेटेज किसी भी एग्जाम में मोर देन 50% तक का हो गया है। इवन मैं आपको बताऊं कौन सा पेपर मैंने देखा था 2023 के स्टार्टिंग में, जिसमें 35 में से 24 से 25 नंबर तक की पजल आई है। मतलब आप समझ लीजिए कि लगभग 70% तक का वेटेज सेटिंग और पजल का रहा है। तो आपको सेटिंग और पजल को बिल्कुल बेसिक से समझने की आवश्यकता होगी। अपार्ट फ्रॉम दिस अर्थमेटिक के वो इंपॉर्टेंट टॉपिक जो आपके एग्जाम में आते हैं, अल्फा न्यूमेरिक सीरीज हो गया, डायरेक्शन हो गया, ब्लड रिलेशन हो गया, सिलॉग हो गया, कोडिंग डिकोडिंग हो गया, ऑर्डर रैंकिंग हो गया, इनइक्वालिटी हो गया, इन सारे चैप्टर्स को आपको बिल्कुल बेसिक से प्रीलिम्स के लिए पढ़ना पड़ेगा, ध्यान रखिएगा, ठीक है। ओके, नेक्स्ट, अब तीन तरह के स्टेजेस हैं। अगर मैं आपको ये कहूं कि 60 डेज की प्रिपरेशन किस तरह से हो सकती है, तो तीन तरह के स्टेजेस हैं, आप देख लीजिए और आप कौन से स्टेज में हैं। सबसे पहले आपको यह समझना है कि भाई एग्जाम की डिमांड क्या है, क्या पूछ रहा है वो, मैथ्स में कितना आएगा, REASONING में कितना आएगा, पजल किस तरह से ज्यादा पूछ रहा है। ये आप क्या करेंगे, आप प्रीवियस ईयर पैटर्न को देखेंगे, आप सिलेबस को गो थ्रू करेंगे तो आपको क्लियर हो जाएगा। आप पैटर्न वही, आप एक बार पैटर्न देखेंगे तो आपको क्लियर हो जाएगा। वेटेज आपको समझना पड़ेगा कि पजल में किस तरह की पजल पूछी जा रही है, सिंप्लीफिकेशन ज्यादा आ रही है कि रॉन्ग नंबर सीरीज आ रही है, अर्थमेटिक के ज्यादा पार्ट आ रहे हैं कि डीआई और डीआई में कौन सा सेक्शन आ रहा है। ये आपको समझना पड़ेगा कि हाँ भाई लास्ट ईयर पहले कैसे पूछा गया है। और आपको लेवल ऑफ क्वेश्चंस को भी समझना है कि भाई अगर rrb po है तो क्या एक्सट्रीम हार्ड दे रहा है, क्या rrb po को IBPS PO लेवल जैसा कर रहा है या थोड़ा सा moderate level, easy to moderate रखने की कोशिश करी गई है।
ये आपको समझते पहले स्टेज में समय लगेगा। जब आपने इन चारों पैटर्न को समझ लिया तो अगला आपको जो काम करना है वो है कॉन्सेप्ट क्लैरिटी। कॉन्सेप्ट क्लैरिटी पे आपका ध्यान जो है वो सबसे पहले होना चाहिए कि आप अगर टॉपिक वाइज अपने कॉन्सेप्ट्स को क्लियर कर लेंगे और फिर क्विज करेंगे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस करेंगे, तो आपके कॉन्सेप्ट जो है वो क्लियर होते चले जाएंगे। और तीसरा स्टेज आपका होता है कि भाई साहब आपको मैक्स टू मैक्स रिवीजन करना है और ज्यादा से ज्यादा मॉक टेस्ट देके अपने लेवल को आपको इंप्रूव करते जाना है। क्या करने वाले हैं, सबसे पहले हम बेसिक अंडरस्टैंडिंग समझ गए, उसके बाद हमने कॉन्सेप्ट क्लैरिटी कर ली और लास्ट में हमने रिवीजन और मॉक टेस्ट कर लिया, जिससे हमारा लेवल जो है वो ठीक ठीक लेवल पे इंप्रूव हो गया। ठीक है, चलो अगले पे आते हैं। सब्जेक्ट वाइज आपकी प्रिपरेशन टिप्स क्या होनी चाहिए अगर मैं मैथ्स और REASONING की बात करूं। देखिए सिंपल मैंने कुछ कुछ यहां पे शब्द लिखे हुए हैं, आप समझ लो। कैलकुलेशन स्पीड बढ़ाने के लिए आपको स्क्वायर्स 40 तक की याद होनी चाहिए, क्यूब वैल्यूज आपको 40 तक की याद होनी चाहिए, टेबल्स आपको 25 तक की याद होनी चाहिए, परसेंटेज की जो इक्विवेलेंट वैल्यू क्या कहते हैं वैल्यूज हैं वो आपको पता होनी चाहिए, शॉर्टकट्स और ट्रिक्स आपको फॉलो करना होगा मैथ्स के लिए क्योंकि आपको स्पीड में करना होगा। अर्थमेटिक के वो टॉपिक जो आपके ज्यादा से ज्यादा पूछे जाते हैं, एक तो नॉर्मल में भी साथ में डीआई में भी, चाहे परसेंटेज है, रेशियो प्रोपोर्शन है या फिर एवरेज है, ये आपके बहुत काम आने वाला है। इसके बाद अगर मैं जाऊंगा तो यहाँ पे प्रैक्टिस मॉक और सेक्शनल मॉक देके आपको अपनी प्रिपरेशन को बूस्टअप करना है और लास्ट में ध्यान रखिएगा कि आपको मेंस की भी तैयारी बहुत पहले से स्टार्ट कर देनी है ताकि कहीं भी कोई अड़चन आपकी तैयारी में ना रहे। ध्यान रखिएगा इस चीज को, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। क्वांट के बाद अगर मैं इसकी स्टडी प्लान देखूं कि आपको स्टडी प्लान किस तरह से मेंटेन करना है ताकि आपकी तैयारी बेटर वे में हो जाए, तो अगर आप आज से भी पढ़ना स्टार्ट करते हैं तो देखिए मैंने यहाँ पे रूटीन सेट किया है, आप अगर इसको भी फॉलो कर लेंगे तो आपको बहुत फायदा होने वाला है। क्या क्या आप करेंगे, आप फर्स्ट वीक कैलकुलेशन स्पीड पे फोकस करिए, जैसे वैदिक मैथ्स हो गया, इनको आप फोकस करिए। फिर आप फर्स्ट वीक साथ में नंबर सीरीज का भी टॉपिक ले लीजिए। फर्स्ट वीक आपका ये हो गया। सेकंड वीक में आपका क्वाड्रेटिक इक्वेशन और परसेंटेज को आप एक बार ले लीजिए। थर्ड वीक में परसेंटेज, रेशियो और प्रोबेबिलिटी को आप ले लीजिए। चौथे वीक में partnership, problem based on ages on time and work को आप ले लीजिए। पांचवें week quantity comparison, time, speed and distance, इसको आप ले लीजिए। छठे week mixture alligation, profit loss and discount, SICI को आप ले लीजिए। इसके बाद सातवें वीक आपका एसआईसीआई का कॉन्सेप्ट हो गया और उसके बाद कैशलेट डीआई और जो भी डीआई के सेक्शंस हैं उनको आप यहां पे कवर कर लीजिए। तो आप इस तरह से अगर कवर करेंगे तो आपको फायदा जो है वो प्रॉपर मिलेगा। अगर आप लाइन बाय लाइन बिल्कुल बेसिक से अभी से टॉपिक वाइज इनको कवर करते हैं, वो भी पूरे वीक में, तो आप खुद समझिए कि आपका बेसिक कॉन्सेप्ट कितना बेटर वे में क्लियर हो जाएगा। ठीक है, ओके। अब देखिए एग्जाम में वेटेज आपका कैसे जो है वो होता है और टाइम मैनेज आप कितना कम से कम कर सकते हैं वो आप समझ लीजिए। देखिए सिंपल मैं आपसे कहूंगा नंबर सीरीज आप कोशिश करें 3 से 4 मिनट या उससे भी कम में आप खत्म कर लें।
Quadratic equation same timing, simplification approximation अगर 10 नंबर भी आपके पूछे जा रहे हैं और आपको बेसिक वैदिक मैथ्स या कॉन्सेप्ट्स पता है तो आप 4 से 5 मिनट में आराम से इसको क्लोज कर सकते हैं। डीआई अगर दो सेट हैं, जो कि आसान सेट हम लोग जनरली, जनरली वो क्या कहते हैं देखते हैं, तो 5 मिनट आई थिंक सफिशिएंट है। 5 मिनट में आप इसको अच्छे से जो है वो दोनों सेट के क्वेश्चंस को कर सकते हैं अगर आपकी स्पीड बेटर वे में है तो, ठीक है। अर्थमेटिक के जो क्वेश्चंस हैं अगर 8 से 10 भी हो जाएंगे तो भी मैं उसको 10 मिनट मना, मतलब मान के चलता हूं कि आप 10 मिनट में इसको कवर कर लेंगे। डेटा सफिशिएंसी वैसे तो हम प्रीलिम्स में कम देखते हैं, पर अगर आता है तो एक दो नंबर अ-, अ-, क्या कहते हैं अगर आता है तो 5 मिनट तो खैर बहुत है, 1-2 मिनट में आप इसको कवर कर लेंगे, राइट, ठीक है। देन क्वांटिटी बेस्ड क्वेश्चंस को भी आपको ये एक आइडियल टाइम दिया गया है, पर आपको ये देखना है कि इससे कम से कम समय में कितना टाइम लेकर आप इसको प्रॉपर कंप्लीट कर लेंगे, ठीक है। इस इन टाइमिंग्स को आप जितना कम करेंगे फायदा उतना होने वाला है, बस आप मोटा मोटा ये समझ लीजिए। ये आपको एक आइडियल टाइम इनिशियल लेवल पर दिया हुआ है, पर आप फोकस करिए कि इससे भी कम समय में आप इसको प्रॉपर कंप्लीट कर लें, ठीक है। ओके, नेक्स्ट पे आते हैं। अब अगर मैं REASONING की बात करूं, देखिए REASONING में चूंकि मेरा ही सब्जेक्ट है तो मैं इसमें 2 से 3 चीजें आपको बहुत क्लियर कर दूं। सबसे पहली चीज, अल्फाबेटिकल वैल्यूज आपको बहुत क्लियर याद, याद होनी चाहिए। ए से ए से जेड तक की, यानी, अ, 26 जो लेटर्स हैं वो आपको अच्छे से पता होनी चाहिए। इसके बाद जो पजल और सिटिंग अरेंजमेंट के क्वेश्चंस होते हैं उनका बेसिक फंडामेंटल आपको बहुत अच्छे से आना चाहिए। आप ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट टॉपिक को तो आपको बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है, स्पेशली चाहे सिटिंग पजल हो गया, syllogism, inequality, alphanumeric series, order ranking, blood relation, direction, इसको आपको कहीं से भी मिस नहीं करना है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। इसके बाद आप प्रैक्टिस मॉक, सेक्शनल मॉक देख के अपनी स्पीड को आप इंप्रूव कर सकते हैं और मेंस की तैयारी भी आपको इनिशियल लेवल पे ही स्टार्टिंग से ही करनी पड़ेगी। ये आप जितना करते जाएंगे फायदा आपको मिलता जाएगा, ठीक है। ओके, चलिए वीक वाइज आपकी तैयारी कैसे होनी चाहिए। देखो, आप अगर REASONING की तैयारी कर रहे हैं, 60 डेज का आपने टारगेट लिया है, तो आप पहले वीक कोशिश करें कि अल्फाबेट टेस्ट जो कि 3 पैटर्न का होता है, अल्फा न्यूमेरिक सीरीज जो कि 5 पैटर्न का होता है, और कोडिंग डिकोडिंग जो कि 3 टाइप का होता है, आप पहले वीक इसको कवर कर लीजिए। सेकंड वीक इनइक्वालिटी जो कि 4 तरह का होता है, डायरेक्शन डिस्टेंस जो कि 2 तरह का होता है, और ब्लड रिलेशन जो कि 3 तरह का होता है, आप इनको सेकंड वीक कंप्लीट कर लीजिए। थर्ड पे आपका आएगा सिलॉग जो कि 4 अलग-अलग स्टेटमेंट पे बेस्ड होता है, ऑर्डर रैंकिंग 2 पैटर्न होते हैं, शेड्यूल पजल जिसमें अगर मैं कहूं तो day month year based puzzle, आप इनको वीक वाइज जो है वो प्रैक्टिस करना स्टार्ट कर दीजिए, ठीक है। तो ये 3 वीक का सिलेबस ये। चौथे पे आप आएंगे, टैबुलर पजल को आप पढ़ लीजिए चौथे वीक, फ्लोर बेस्ड पजल को आप पढ़ लीजिए, बॉक्स बेस्ड पजल को आप पढ़ लीजिए। छठे वीक, पांचवें वीक आप मिसलेनियस पजल्स को आप पढ़ लीजिए जिसमें आपका बॉक्स का अनसर्टेन पैटर्न आ जाता है, आपका शेड्यूल में कुछ मिसिंग जो है वो कॉन्सेप्ट दे दिए जाते हैं, इसमें आप फ्लोर को आप पढ़ सकते हैं, फ्लोर के कॉन्सेप्ट इसमें पूछे जाते हैं, उनको आप पढ़ लीजिए। नेक्स्ट वीक आपका पांचवें वीक में लीनियर और सर्कुलर अरेंजमेंट पे आप एक बार फोकस कर लीजिए कि भाई लीनियर के सवाल कैसे आ रहे हैं, सर्कुलर के सवाल कैसे आ रहे हैं।
नेक्स्ट वीक आप जाएंगे रेक्टेंगुलर अरेंजमेंट को आप पढ़ लीजिए, और उसके बाद अनसर्टेन के जो लीनियर के सवाल आते हैं, अनसर्टेन के जो सर्कुलर के सवाल आते हैं और अनसर्टेन के जो रेक्टेंगुलर के सवाल आते हैं, आप उनकी प्रैक्टिस कर लीजिए। क्या ये आपके लिए टफ है? हाँ, इनिशियल लेवल पे टफ है। क्या इसका कोई सोर्स है? तो हाँ जी, सोर्स आपके सामने है, आप मुझे बिल्कुल फॉलो कर सकते हैं। मेरा नाम अर्पित है, मैं आपकी REASONING बैंकिंग की आसान करता हूं। आप मुझे Telegram पे फॉलो कर सकते हैं। Telegram पे सिंपल आप सर्च करिएगा ARPIT SIR REASONING। क्या सर्च करेंगे आप? Telegram पे जाके सर्च करेंगे ARPIT SIR REASONING, तो आपको मेरा Telegram चैनल मिल जाएगा, जिसमें हम रेगुलर बेस पे नया नया कंटेंट, क्लास के लिंक, पीडीएफ, क्विजेस, डाउट्स के सेशन, सब कुछ एक वन स्टॉप सॉल्यूशन पे आपको हम देते हैं। तो आप Telegram पे ARPIT SIR REASONING अगर फॉलो करेंगे तो आपको REASONING का सब कुछ एक ही प्लेटफॉर्म पे प्रॉपर मिल जाएगा। ठीक है, चलो नेक्स्ट पे आते हैं। अब अगर मैं वेटेज की बात करूं, ये एक आइडियल टाइम दिया हुआ है, लेकिन कोशिश करें कि आप इसको कैसे और कम कर सकते हैं। जैसे सिटिंग पजल तो ठीक है कि अगर पजल पूछी गई है तो वो टाइम लेगा, लेकिन आपको ये देखना है कि कई ऐसे टॉपिक हैं जो और जल्दी हो सकते हैं। फॉर एग्जांपल, आजकल सिलॉग पूरे पांच नंबर नहीं आता, अगर तीन नंबर का सिलॉग आता है तो आपको तीन नंबर के सिलॉग में तीन मिनट देने की तो कोई आवश्यकता ही नहीं है। अगर आपसे दो स्टेटमेंट या तीन स्टेटमेंट, दो कंक्लूजन बोल रहा है तो आप आराम से इसको 30 30 40 40 सेकंड में इसका आंसर प्रॉपर आप कर सकते हैं। तो ये बहुत एक इफेक्टिव टाइम मैनेजमेंट होगा कि आपके पास ये एक आइडियल टाइम है, आप कोशिश करें कि इससे कम समय में इन टॉपिक्स को आप प्रॉपर यहां पे कवर कर लें। ठीक है, ओके, चलो नेक्स्ट। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट फेज होता है रिवीजन फेज का। जब आप मॉक टेस्ट देते हैं तो मॉक टेस्ट में एक आपका एक्यूरेसी का यहां पे ग्राफ होता है। इस एक्यूरेसी के ग्राफ को बहुत अच्छे समझ लीजिए। अगर मान लीजिए आपने मॉक टेस्ट दिया और मॉक टेस्ट खत्म हुआ, और खत्म होने के बाद अगर यहां पे ग्रेटर देन 90% आपकी एक्यूरेसी दिख रही है तो आप यकीन माने कि आप अच्छा कर रहे हैं, आप बढ़िया कर रहे हैं, आप प्रैक्टिस आपकी अच्छी है, थोड़ा सा और इंप्रूव करिए, अगर 90 है तो 95 जा सकता है, बट ओवरऑल आप अच्छा कर रहे हैं। ठीक है, लेकिन अगर आपका एक्यूरेसी परसेंटेज 90 टू 70 के बीच में है तो भाई साहब आपकी परफॉर्मेंस एवरेज मानी जाएगी। आपको वर्क जो है वो अपने वीक एरियाज पे और ज्यादा करना पड़ेगा। आप चाहें तो बैच अवेल कर सकते हैं, फैकल्टी से डाउट पूछ सकते हैं, सब कुछ करिए, लेकिन इसको आप इंप्रूव करिए। ये अच्छा एक नंबर नहीं माना जाता है, आपका नंबर कम से कम नियर 90 तो होना ही चाहिए। और अगर आप इस स्टेज में हैं तब तो भाई भगवान ही मालिक है आपका, फिर आपको अनगिनत बारंबार प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। मतलब इसमें फिर कोई दो राय नहीं है, क्योंकि आप बहुत ही डेंजर एरिया में हैं। अगर आपका जो परसेंटाइल है वो 70 से कम है तो बारंबार प्रैक्टिस करिए, भर के प्रैक्टिस करिए, ताकि आपका ये परसेंटाइल यहां से उठ के यहां पे आ जाए। ध्यान रखिएगा इस चीज को, ठीक है, ओके।
और मैं हमेशा इस चीज को इसलिए कहता हूं क्योंकि देखिए आपका ऑनलाइन पेपर है, अब ऑनलाइन पेपर जो है वो स्पीड ओरिएंटेड हो गए हैं। अभी स्पीड में हमें काम करना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। अच्छी बात है कि आपका कॉन्सेप्ट क्लियर है, लेकिन अगर आप उसको स्पीड में नहीं कर पा रहे हैं तो किसी मतलब की आपकी जो है वो कॉन्सेप्ट है वो नहीं होगी, नहीं होने वाला है। देखिए सिंपल आपके सामने एग्जाम्पल है, आप मुझे बताइए क्वेश्चन कितने होते हैं? 80। टाइम कितना मिलता है? 45 मिनट, यानी कि 80 क्वेश्चंस में आपको टाइम कितना मिलेगा? 2700 सेकंड का, यानी एक क्वेश्चन में आपको टाइम जो मिलता है वो 33 सेकंड का मिलता है। अब आप मुझे बताइए अगर एक क्वेश्चन में आपको 33 मिनट का टाइम मिलेगा, सॉरी 33 सेकंड का आपको टाइम मिलेगा, तो आप कैसे बैलेंस करेंगे? तो आपको ठीक है आपसे कॉन्सेप्ट आता है लेकिन कॉन्सेप्ट इनफ नहीं है, आपको स्पीड में काम करना पड़ेगा, ध्यान रखिएगा। और स्पीड में काम करने से ही आपका सिलेक्शन होगा। आप ये कहें कि आपको मैथ सब कुछ आ रहा है तो केवल मैथ सब कुछ आ रहा है ये स्टेटमेंट देने से अगर सिलेक्शन हो जाता तो ना जाने कितने लोग आज पीओ बन जाते हैं। ठीक है, तो आपको करना क्या है, आपको यहाँ पे सिंपली ये करना है, मॉक दीजिए, टॉपिक वाइज आप टेस्ट दीजिए। जो पीडब्ल्यू के ऐप में हमने जो वन पास रखा है उसमें आप फुल लेंथ मॉक कहते हैं मॉक दीजिए, अपनी स्पीड को बढ़ाइए, टाइम बाउंडेड मैनर में आप प्रैक्टिस करिए, जितना आप करेंगे फायदा उतना मिलेगा, एट द एंड बेनिफिट आपको होगा। तो आपको अपनी स्पीड पे एट द एंड काम तो करना ही पड़ेगा अगर आप चाहते हैं कि आप rrb po को अच्छे से क्रैक कर लें। ठीक है, और मॉक टेस्ट की देखिए वैल्यू में मुझे आपको बताने की आवश्यकता नहीं है, मॉक टेस्ट आपका सेकंड टीचर है भाई। सिंपल अगर देखो यहाँ पे क्या लिखा है, Mock test are design as per the latest exam pattern and trend of the actual exam. तो भाई हम मॉक टेस्ट इस प्रकार से आपको प्रोवाइड ही करते हैं कि वो लेटेस्ट ट्रेंड पे बेस्ड हो और एक्चुअल एग्जाम जैसा होता है वैसा आपको फील आए। ठीक है, मॉक टेस्ट से आप अपने वीक एरियाज को देखते हैं और उस पर आप काम कर पाते हैं, जो कि बहुत जरूरी है कि अगर आपको REASONING अच्छे से आती है, वो तो आप कॉन्फिडेंट हैं कि आपको REASONING अच्छे से आ रही है, लेकिन जब आप मॉक देंगे तो मॉक आपको क्लियर कर देगा कि कि REASONING आपको एक्चुअल में कितनी आ रही है, इसलिए आपको मॉक देना आवश्यक होता है। Mock test are the great way to understand your weaknesses and strength. बिल्कुल सही है, जितना ज्यादा आप मॉक टेस्ट को जो है वो फोकस करेंगे आपको अपने वीकनेस और स्ट्रेंथ में काम करने का मौका मिलेगा। And last not the least, जो मॉक टेस्ट है वो अगर आप दे रहे हैं तो दो चार मॉक टेस्ट देने के बाद आप स्ट्रेटजी समझ जाएंगे कि किस तरह से मॉक में क्या अटेम्प्ट करना होता है, क्या अटेम्प्ट नहीं करना होता है, किस तरह से पहले किस क्वेश्चन को हमें टच करना होता है, ये सारी चीजें आपको मॉक टेस्ट प्रॉपर बता देता है। ठीक है, ओके, चलिए अब कुछ ऐसी चीजें हैं जो आपको समझना पड़ेगा, इसको मैं शॉर्ट शब्दों में बता देता हूं। जो मैं इसमें कहना चाह रहा हूं वो ये है कि आपको अपना रूटीन सेट करना पड़ेगा, टाइम मैनेजमेंट आपको करना पड़ेगा, आपको पेशेंस के साथ जो है वो अपना स्ट्रगल जो है वो यहाँ पे करना है। जितना पेशेंस के साथ, क्या कहते हैं, साथ आप अपनी तैयारी कर पाएंगे, आप यकीन मानिए उतना बेटर आप इंप्रूव होते जाएंगे। भाई मुझे एक बात बताइए, अभी आपके एग्जाम में तीन महीने हैं, आज आज से आपने पढ़ना स्टार्ट किया, क्या आज ही आप पीओ बन जाएंगे? The answer is no. आज आपने मैथ पढ़ा, क्या आज ही आपको मैथ बन जाएगी? The answer is no. हर चीज का समय लगता है। तो अगर आप ये समझेंगे कि पेशेंस के साथ अगर मैं करता जाऊंगा तो मुझे फायदा मिलेगा, तो इसका आपको बेनिफिट वाकई मिलने वाला है। इसलिए मैं कहूंगा दुनिया की सारी चीजें त्याग दीजिए, सोशल मीडिया हो गया है ना, दोस्ती यारी हो गई, सब कुछ त्याग दो। फिलहाल आपके लिए केवल और केवल पढ़ाई इंपॉर्टेंट है। तो आप भाई साहब रूटीन बना लीजिए, स्ट्रिक्ट डिसिप्लिन बना लीजिए और टाइम मैनेजमेंट के साथ आप स्टडी करिए, आपको इसका फायदा काफी ज्यादा यहां पे होने वाला है। ठीक है, ओके। अब देखिए करना आपको क्या है वो आप समझ लीजिए, सिलेबस को समझ लिया, ठीक है। उसके बाद जो हमारा पीडब्ल्यू का ऐप है उस पर आपको डेली करंट अफेयर की जो है वो कंटेंट मिल जाएगा, आप यहां से प्रैक्टिस कर सकते हैं। अपने खुद के आप शॉर्ट नोट्स बनाइए, जीए के लिए मैं आपको बता रहा हूं, जो है वो सिंपल शॉर्ट नोट्स बनाइए, न्यूज को देखिए और आप इसको क्या करें, at the end proper time table बना के हर एक चीजों को फॉलो करते जाइए। तो जीए के लिए स्पेशली करंट अफेयर की क्लास से आप नोट्स बनाइए, उससे आप जो भी आपकी न्यूज बन रही है उसको आप जो है वो प्रॉपर मेंटेन करिए और आपका टाइम टेबल प्रॉपर फिक्स होना चाहिए दिन का। अगर टाइम टेबल आपका फिक्स है तो आप अच्छे से तैयारी जो है वो अपनी कर पाएंगे या कर रहे होंगे। ठीक है, चलिए। सो, एक इंपॉर्टेंट चीज ये भी है कि दो सवाल होते हैं, एक तो ये कि आप तैयारी खुद से कर रहे हैं या फिर दूसरा ये कि अगर आपको स्ट्रक्चर वे में तैयारी करने का मौका मिल जाए तो आप कैसे करेंगे। तो देखिए वो वाला प्लेटफॉर्म हमने आपको दिया हुआ है। हमारे पास यहाँ पे Bank Mahapack है, Bank Mahavishwas Pack है। Bank Mahavishwas Pack क्या होता है, देखिए दो साल तक इसमें जितनी भी अपकमिंग जो भी बैचेस आएंगे, जो भी क्लासेस आएंगे, चाहे आपका आईबीपीएस हो, एसबीआई हो, आरआरबी हो, एलआईसी हो, आरबीआई हो, एनआईसीएल हो, एफसीआई हो, सिडबी, नाबार्ड हो, आईडीबीआई हो, इन सारे एग्जाम्स का हम लोग कंप्लीट बैच आपको प्रोवाइड करते हैं, जिसमें आपको लाइव और recorded classes, DPP plus notes, twenty four into seven doubts के सेशन, मॉक टेस्ट, इंटरव्यू, सब कुछ आपको इस बैच में मिलता है, इस कंप्लीट पैक में मिलता है, जिसमें जो भी बैचेस आते हैं वो सब आपको इसके अंदर फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाते हैं। तो आप इसको अवेल कर सकते हैं, या फिर Bank Mahapack जिसमें एक साल का सब्सक्रिप्शन आपको दो हज़ार सात सौ निन्यानवे मिलता है। अभी हालिया हमने बैच लॉन्च किया था आईबीपीएस फाउंडेशन का, और एक अप्रैल को हम बैंकर्स फाउंडेशन का एक नया बैच लॉन्च कर रहे हैं। तो आप उसमें अपनी इनरोलमेंट जो है वो एक अप्रैल कह रहा हूं मैं, एक मई से बैंकर्स फाउंडेशन का हम नया बैच जो है वो लॉन्च कर रहे हैं। तो उसमें आप अपनी इनरोलमेंट प्रॉपर दिखाइए, अटेंडेंस लगाइए और स्ट्रक्चर वे में तैयारी करके दो हज़ार चौबीस को अपना सिलेक्शन ईयर बनाइए। I hope आपको बताई गई इंफॉर्मेशन बहुत अच्छे से क्लियर हो गई होगी। कहीं कोई डाउट आता है वीडियो के कमेंट सेक्शन में अपनी बात आप जरूर रखिएगा। फिलहाल के लिए सेशन को इतना ही रखते हैं। Till then bye bye, thank you so much, जय हिंद, थैंक यू.